Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में Shiba Inu को लेकर बड़ी अपडेट्स के साथ ही बहुत सारी बातें हम करने वाले हैं, जिसमें Shiba Inu की प्राइस प्रेडिक्शन 24 घंटे में जिस टाइप से Shiba Inu 7 से 6 परसेंट तक चेंज हुआ है, इसको देखते हुए आगे के प्राइस प्रेडिक्शन क्या आ रहे हैं और ग्लोबल न्यूज़ 3-4 ऐसी बड़ी आई है जिसको देखते हुए Shiba Inu को लेकर बड़े अपडेट्स हम यहाँ पर करने वाले हैं। तो एंड तक वीडियो वॉच कर सकते हैं। यहाँ पर Shiba Inu को लेकर बड़ी रैली के भी आसार बन रहे हैं, जिस टाइप से खबरें मार्केट में चल रही है उसको देखते हुए, तो कंप्लीट वीडियो वॉच कर सकते हैं। इसमें सभी चीज़ें आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। Shiba Inu को लेकर यार काफ़ी गहमा गहमे चल रही है, क्योंकि Shiba Inu अभी वर्तमान में समय ले रहा है। मार्केट में जो रैली हम एक्सपेक्टेशन लगा रहे थे वैसी रैली नहीं आई है, मार्केट समय ले रहा है। इस बीच अगर बिटकॉइन का देखें तो बिटकॉइन 24 घंटे में सत्तर हज़ार डॉलर को पॉइंट को टच करके वापस अड़सठ हज़ार डॉलर के आसपास मार्केट आ गया है नीचे, क्योंकि लोगों ने यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर दिया था, उस वजह से मार्केट नीचे की तरफ थोड़ा सा खसक गया। लेकिन ओवरऑल देखें तो मार्केट यहाँ पर भी सस्टेन करता हुआ आपको नज़र आ रहा है। हालांकि बिटकॉइन धीरे धीरे ही सही, लेकिन रेगुलर बेस पर अपडेट हो रही है। इस बीच बिटकॉइन के भी काफ़ी जो है प्राइस प्रेडिक्शन निकल कर आ रहे हैं। सबसे पहली न्यूज़ यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बताया गया है कि Shiba Inu का प्राइस प्रेडिक्शन किस टाइप से चेंज होना है, और यहाँ तक कहा गया है कि Shiba Inu वन डॉलर तक हिट कर सकता है, संभव है भविष्य में। तो इस रैली को अगर हम देखें तो टेन डॉलर तक की भी पॉसिबिलिटी यहाँ पर बताई जा रही है। हालांकि ये बहुत बड़ी बात कहती है चौबीस घंटे की, लेकिन अगर हम आने वाले समय में देखें तो जिस टाइप से Shiba Inu में उछाल आया है और जिस टाइप से Shiba Inu में रैली यहाँ पर देखने को मिली है, तो ये ऑब्वियसली बन सकता है कि एक बड़ी रैली यहाँ पर Shiba Inu दिखा सकता है। इस बीच कहा गया है कि जो बिटकॉइन की हाल्विंग के बाद की स्थिति है वो काफ़ी लाभप्रद हो सकती है और बिटकॉइन 2024 में एक लाख डॉलर के स्तर को टच कर सकता है। ये बड़ी बात की गई है एक्सपर्ट के द्वारा। तो ये एक बताती है कि Shiba Inu में जो ये हम कि टेन डॉलर तक पॉसिबल, ये हम कहीं ना कहीं एक रुपये या दस रुपये या एक सेंट तक की भी हिट हम मान सकते हैं, क्योंकि ये जो <clears throat> bitcoin halving के बाद एक फ्यूचर प्राइस बिटकॉइन की बताई जा रही है जो बड़ी संभावित रैली की ओर इशारा करती है। और यहाँ पर चार्ट को अगर गौर करेंगे बिटकॉइन का तो यहाँ पर बताया गया है कि किस टाइप से Shiba Inu में भले ही थोड़ी गिरावट यहाँ पर हुई है, लेकिन फिर से एक बड़ी रैली के ज़मीन यहाँ पर तैयार हो रही है, क्योंकि मार्केट जिस टाइप से समय यहाँ पर ले रहा है, पिछले कुछ दिनों में 95 से लगभग 80 तक गिरने के बाद इसका जो सापेक्ष शक्ति सूचकांक है वो आज फिर से बढ़ना शुरू हो गया है, जो मजबूत गति की ओर इशारा कर रहा है। अगर यहाँ पर आप देखें तो यहीं पर बताया गया है कि किस टाइप से वो यहाँ पर बढ़ा है और किस टाइप से पर्पल कलर में यहाँ पर जो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स है वो यहाँ पर इंक्रीज़ हुआ है। तो ये बताता है कि अगर 30 दिन के मूविंग एवरेज को यदि हम देखें तो यहाँ पर आक्रामक तौर पर प्राइस ऊपर की दिशा में जाने की तैयारी हो सकती है। लेकिन एक यहाँ पर अगर एक चीज़ और गौर करोगे तो एक बड़ी नीचे की तरफ जो 30% की गिरावट यहाँ पर देखने को मिली है, ये गिरावट अगर थोड़ी और नीचे की तरफ जाती है तो एक बड़ी यहाँ पर रैली आपको नीचे की तरफ भी दिख सकती है, क्योंकि यहाँ पर सेलर हावी हो सकते हैं। हालांकि इसकी पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है। अगर आप गौर करेंगे तो यहाँ पर आकर जो बायर और सेलर का जो ट्रेडिंग वॉल्यूम है वो नगण्य हो जाता है, मतलब बहुत कम हो जाता है। क्योंकि अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बड़ी बड़ी कैंडल आपको दिख रही है, लेकिन जैसे ही यहाँ पर मार्केट आता है तो तीन चार दिनों से अगर आप गौर करेंगे तो मार्केट में कैंडल ही नहीं बन रही है, बहुत कम ट्रेडिंग यहाँ पर वॉल्यूम हो गया है शिबा का। और यही इसके लिए बड़ी समस्या खड़ी कर सकता है, क्योंकि अगर Shiba inu में बड़े ट्रांजेक्शन नहीं होंगे तो ये थोड़ी संकेत गलत होंगे, ट्रेडिंग यहाँ पर कम्युनिटी को करनी पड़ेगी। हालांकि इन सबके बीच एक बड़ी खबर यह आई है कि व्हील्स की तरफ से, जहां पर बताया गया है कि व्हील्स ने बड़े ट्रांजेक्शन यहां पर वापस एक्टिव कर दिए हैं और कहा गया है कि व्हील्स की तरफ से बड़े ट्रांजेक्शन यहाँ पर हुए हैं जो एक लाख डॉलर या उससे के बड़े हैं। तो इस हिसाब से पता चलता है कि व्हील्स की जो मूवमेंट यहाँ पर कुछ समय से रुकी हुई थी वापस यहाँ पर आ गई है और निकट भविष्य में व्हील्स और ज़्यादा संचय यहाँ पर कर सकते हैं। क्योंकि अगर इस न्यूज़ में देखेंगे तो स्टोर वॉलेट टू वॉलेट यहाँ पर स्टोर किए गए हैं टोकन को, एक वॉलेट से दूसरे वॉलेट में आ, पता नहीं किस पर्पज़ भेजे गए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बुल मार्केट के बीच ये चीज़ें आई है। इधर दूसरी तरफ बिटकॉइन ईटीएफ वॉल्यूम में बढ़ोतरी हुई है तो उसका सीधा सीधा असर बिटकॉइन की प्राइस पर भी आगे वाले भविष्य में आपको देखने को मिलेगा। और जिस टाइप से बिटकॉइन की न्यूज आई है, बिटकॉइन डेढ़ लाख डॉलर तक भी टच कर सकता है आने वाले भविष्य में, जिसमें 12 से 18 महीने का समय इन्होंने दिया है। तो इस बीच अगर हम शिबा को देखें तो Shiba inu यहाँ से बड़े पंप की तरफ इशारा कर सकता है। बायर यहाँ पर एक्टिव, सेलर और बायर यहाँ पर एक्टिव इसलिए नहीं हो रहे क्योंकि प्राइस कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं हो रही है। हमने यहाँ पर गौर किया है कि बड़ी बड़ी कैंडल कब बनती है, जब Shiba inu बड़ी रैली दिखाता है। अगर आप इस चार्ट को गौर करेंगे तो यहाँ पर बड़ी बड़ी कैंडल दिख रही है। Shiba inu में अक्सर इन्वेस्टर तभी आते हैं जब बड़ी रैली दिखती है, तो Shiba Inu Shiba inu में वो एंट्री लेना चाहते हैं क्योंकि वो पैनिक हो जाते हैं और सोचते हैं पता नहीं शिबा अब कहाँ जाके रुकेगा, और इसी कारण से यहाँ पर एंट्री ली जाती है। इन सबके बीच शिबेरियम ने नया माइलस्टोन यहाँ पर बनाया है, तो ऑन चेन डेटा से मालूम पड़ा है कि एक नया माइलस्टोन ब्लास्ट होने की तैयारी में है Shiba inu की। अब ये माइलस्टोन कौन सा है? ये माइलस्टोन है शिबेरियम का, क्योंकि जिस टाइप से शिबेरियम ने यहाँ पर 400 मिलियन डेली ट्रांजेक्शन अचीवमेंट किए हैं, उसके बाद से यहाँ पर जो डेटा मालूम पड़ रहा है उससे मालूम पड़ता है कि ओवरऑल यहाँ पर जो है वॉलेट एड्रेस और ब्लॉक्स सभी इंक्रीज यहाँ पर हो रहे हैं। अगर मैंने यहाँ पर गौर करवाया था आपको तो टोटल ट्रांजेक्शन 400 मिलियन होने के बाद टोटल अकाउंट्स में भी अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई है, और अगर यहाँ पर टोटल ब्लॉक्स देखें तो उसमें भी यहाँ पर जो है इंक्रीज देखने को मिल रहा है।
और यही बात हम यहाँ पर गौर कर रहे हैं क्योंकि भविष्य में Shiba Inu इसी टाइप से बढ़ता है तो शिबेरियम का एक बड़ा रोल यहाँ पर हो सकता है, क्योंकि मार्केट इसी दिशा में आगे जा सकता है। और यहाँ पर जिस टाइप से बताया गया है जो हाईएस्ट स्कोर चार जीरो के पास सात फोर्टी फाइव के आसपास है, इसमें यहाँ पर चेंजेस होगा और एक बड़ा पंप यहाँ से ऊपर की तरफ जा सकता है। हालांकि इन सब के बीच एक चीज़ और गौर करने वाली बात है, अगर इस आर्टिकल को गौर करेंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि शिबा की बजाय आप न्यू टोकन में भी एक बार मीम टोकन में हाथ आजमा सकते हैं, क्योंकि न्यू मीम टोकन भविष्य में एक तेज़ी दिखा सकते हैं। यहाँ पर एक थ्योरी ये दी जा रही है कि Shiba Inu, dogecoin जैसे टोकन ऑलरेडी एक बार पंप हो चुके हैं तो इनमें जो ग्रोथ है इतनी नहीं होगी, लेकिन नए अल्ट कॉइन, नए मीम टोकन जो है उनमें ज़्यादा ग्रोथ के चांसेस है। तो ऐसे में थोड़ा सा अपना जो मीम टोकन की थिंकिंग है उसमें थोड़ा सा चेंजेस करके आप नए टोकन की तरफ मूव कर सकते हैं। हालांकि कौन से टोकन में जाना चाहिए मैं इसकी पुष्टि अभी नहीं कर सकता, लेकिन बहुत सारे अच्छे टोकन हैं जो अगर मीम टोकन की कैटेगरी में आप जाते हैं तो चार पांच टोकन में थाउजेंड या हंड्रेड रुपीज़ से फाइव हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आप इन्वेस्ट करके रख सकते हैं, तो एक अच्छा आपके लिए साबित रहेगा। इन सब के बीच एक बड़ी न्यूज़ निकल कर आई है, वो आई है शिव नाम सर्विस को लेकर, जहां पर बताया गया है कि शिव नाम सर्विस जो ये लॉन्च हुआ है, ये ऐसे समय हुआ है जब शिबा की प्राइस चार जीरो के साथ फोर्टी फाइव तक आ गई है। अब यहाँ पर शिव नाम सर्विस जब लॉन्च हुआ है तो ये भी एक तरीके से शिबा की जो प्राइस है उसमें चेंजेस ला सकती है और यहाँ पर कम्युनिटी काफ़ी उत्साहित है इस टाइप के सर्विस को लॉन्च करते हुए। तो ये बताती है कि यार शिव नाम सर्विस जब लॉन्च होगी शिवा शिव नाम से, तो यहाँ पर शिबा की जो प्राइस है उसमें भी इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। हालांकि पड़ेगा नहीं पड़ेगा तो भविष्य बताएगा, लेकिन कहा गया है कि उसके कारण से शिबा की जो प्राइस है उसमें पंप देखने को आपको मिल सकता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो आज के कंडीशन में शिबेरियम एक बड़ा रोल है। इसके अलावा जो चार्ट इंडिकेशन से मैंने समझाया ये एक बड़ी वजह है, और एक शिव नाम सर्विस, और इसके अलावा आप देखेंगे तो और भी कई चीज़ें हैं जो पॉजिटिव इम्पैक्ट डाल रही है, लाइक बिटकॉइन हो गया, आपका इथेरियम हो गया। इधर बर्निंग की सुबह के वीडियो में मैंने कवर किया था जिसमें 200 इथेरियम बर्न किया जा रहा है जिसकी वैल्यू डेढ़ लाख डॉलर के आसपास है। और इसके अलावा आप देखेंगे तो और अपकमिंग प्रोजेक्ट शिबा के हैं। तो ये सभी चीज़ें बताती है कि शिबा में आने वाले समय में एक बिग रैली के आसार बन रहे हैं। बस यहाँ पर थोड़ी सी नेगेटिव बात यह है कि ये प्राइस थोड़ा सा डंप और नहीं होनी चाहिए, जिससे क्या नहीं तो सेलर यहाँ पर हावी हो सकते हैं। हालांकि ये चीज़ें नहीं होगी, भविष्य में आपको शिबा एक अच्छे खासे मूवमेंट के साथ, एक बड़ी रैली के साथ पंप करता हुआ दिखेगा, क्योंकि पॉजिटिव बातें आगे भविष्य में आने वाली है। सभी चीज़ें, पूरा माहौल पॉजिटिव चल रहा है अभी। इन सब के बीच चैनल पसंद आया हो, वीडियो पसंद आया तो आप सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं। और इस वीडियो के ऊपर आप क्या सोचते हैं कमेंट्स से ज़रूर अपना ओपिनियन लिखिए और Shiba Inu कहाँ तक जा सकता है कमेंट्स में ज़रूर लिखिए। मिलते हैं नए वीडियो में, नमस्कार।